लोगों के डर से ना छोड़े अपने प्रयास यकीन मानिये मंजिल जरूर मिलेगी किसी प्रतियोगिता में असफल होने की बात हो या जिन्दगी की किसी भी फील्ड में हारने वाला इंसान असफल नहीं होता है असफल वो लोग होते हैं जिनका आत्म विश्वास डगमगा जाता है खुद पर अगर भरोसा है तो दुनिया चाहे कितना भी आपको रोकने का प्रयास करेगी आप विजेता वनकर जरूर निकलेंगे अभी जीत जब बहुत छोटा था तो एक दिन स्कूल में टीचर ने उसे एक चैप्टर पुरी क्लास को पढ़कर सुनाने के लिए कहा अभी जीत ने अभी चैप्टर पढ़ना शुरू ही किया था कि टीचर ने उसे जोर से जोपर रहने को कह दिया उसने दोबारा से पढ़ना शुरू किया टीचर ने फिर से उसे जोर से डाट दिया उसने फिर शुरू किया और इस बार भी ऐसा ही हुआ अभी जीत रुआसा हो गया और अपने सीट पर चुपचा पर जाकर बैट गया उसके बाद ग्लास की एक और बच्चे सुरेंद्र ने वही चैप्टर पढ़ना शुरू किया जिसके साथ टीचर ने भी वैसा ही किया लेकिन उसने चैप्टर पढ़ना नहीं छोड़ा और पूरा खत्म करने के बाद ही रुखा जब उसने खत्म किया तो टीचर ने उसके लिए जोड़ से ताली बजाई अब अभी चीत को बड़ा गुस्सा आया उसने इस बारे में टीचर से पूझा तो टीचर ने कहा किसी काम को करने से रोकने वाले लोग हमें अक्सर मिलेंगे जाहे वे खाना खाने जैसा रोजाना किया जाने वाला काम ही क्यों ना हो मगर दूसरों के कहने से जो रुख गया लोक लाज के डर से हार कर बैठ गया वो कभी सबल हो ही नहीं सकता आज अब जीत को आत्म विश्वास का बहुत एहम सबक मिला था तीचर ने उसे समझाया कि जब तक तुम खुद से नहीं हारते हो तब तक तुमारी हार नहीं हो सकती इसलिए जो भी करना है उसे पुरे आत्म विश्वास के साथ करो फिर रास्ते में चाहे कितनी भी मुश्विले क्यों ना आए तुम्हें रोक नहीं पाएगी मंजिल तो मिल जाए कि भटकते ही सही गुमराह तो वो है जो घर से निकले ही नहीं आइडर ट्रैंग वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें कॉमेंट करें शेयर करें मुझे अच्छा लगएगा थैंकि दोस्तों स्वार चुगा साइनियोग